So welcome back to another video और आज मैं side by side camera comparison कर रहा हूँ DJI action 3 का और GoPro 11 का सो that आप इस वीडियो को देख के होपफुली ये डिसाइड कर सको कि अगर आपको एक action camera लेना है, उसमें इन्वेस्ट करना है, तीस हज़ार से पचास हज़ार का बजट है, तो इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन आपके लिए सही रहेगा। Because मैं पूरा ट्राई करूंगा मैक्सिमम सैम्पल आपके साथ शेयर किए जाएं। और अभी सन भी मेरे एकदम सामने है, सो that जो लाइट आ रही है आप इजीली देख सको कि भाई किसमें कलर्स कैसे हैं, कैसा क्वालिटी आ रहा है। स्टार्ट करते हैं वीडियो में, let's see कि दोनों में से अल्टीमेट action camera बजट के हिसाब से कौन सा है। अब जो सबसे पहला डिफरेंस मुझे लगा इन दोनों में वो है रेजोल्यूशन का। तो GoPro 11 का जो आप ये फुटेज देख रहे हो ये 5.3 के एट 60 FPS पे रिकॉर्ड हो रहा है। वही एक्शन 3 में मैक्सिमम रेजोल्यूशन मुझे 4K 60 FPS का मिलता है। FPS तो बढ़ा भी सकते हैं, उसके बाद हम बाद में करेंगे, बट 5.3 के वर्सेस 4K अब डिफरेंस क्या है? थोड़ा सा डिफरेंस है, अगर आप वीडियो शूट करके बाद में क्रॉप करना चाहते हो तो आपको हल्का सा डिफरेंस दिखेगा, अदरवाइज़ इतना कुछ मेजर डिफरेंस नहीं है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि 5.3 के नहीं है तो एक्शन 3 आपके लिए कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है। ऑल ओवर अभी आप लाइटिंग देख सकते हो कि भाई फेस पे लाइट कैसे आ रहा है, कैसे ये अपने आप को एडजस्ट कर रहा है, स्पेशली अगर मैं बैक लाइट सिचुएशन में जाता हूँ। और ये है next test, that is dynamic range का टेस्ट। मेरे पीछे मुझे दिख रहा है क्लाउड्स हैं, ब्राइट स्काई भी है, पीछे बिल्डिंग भी है। तो ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि दोनों फेस को कैसे एक्सपोज कर रहे हैं अच्छे से, कीपिंग इन माइंड कि पीछे ब्राइट लाइट आ रही है स्काई की, काफ़ी मच्छर भी हैं यहाँ पे एनीवे। तो आप लोग बताना आपको किसका अच्छा बैकलाइट सिचुएशन लग रहा है। मैं तो जब स्टूडियो जाऊँगा then I compare और देखते हैं कि भाई दोनों में से बढ़िया डायनामिक रेंज कौन निकाल पा रहा है।
तो जैसे अभी आपने कंपैरिजन में देखा डायनामिक रेंज में GoPro 11 जो है वो क्लाउड में ज़्यादा बेटर डिटेल निकाल पा रहा है। बट एक डिफरेंस जो मुझे लगा जहाँ पे DJI थोड़ा सा बेटर है वो है कि अगर आपको ऐसी फुटेज चाहिए जहाँ आपको सीधा यूज़ करना है सोशल मीडिया के लिए, तो जैसे आप यहाँ क्लिप्स में देखोगे फेस पे जो एक्सपोजर है, जो ज़्यादा ब्राइटनेस है वो कहीं ना कहीं DJI action 3 में है। बट GoPro में क्या है, क्लाउड्स में तो मुझे डिटेल एक्सपोजर मिल रहा है बट फेस कहीं ना कहीं थोड़ा सा डार्क हो रहा है, तो मुझे ऑल ओवर कहीं ना कहीं एडिटिंग में एक्सपोजर को एडजस्ट करना पड़ेगा। तो चॉइस आपकी है, अगर आप टाइम दे सकते हो then GoPro 11 की डायनामिक रेंज काफ़ी बेटर है। एक्शन 3 कहीं ना कहीं सीन को थोड़ा सा ओवर एक्सपोज करते हुए स्काई में डिटेल्स खत्म कर रहा है, बट कहीं ना कहीं फेस को प्रायोरिटी दे रहा है। इवन यहाँ पे एक और एग्जांपल, मैंने कार में जब वापस आ रहे थे हम स्टूडियो तो ये शूट किया था फुटेज, तो आप कंपैरिजन में देखना बाहर की विंडो के बाहर की जो डिटेल है वो GoPro 11 बेटर कैप्चर कर पा रहा है, एक्शन 3 थोड़ा सा उसको ओवर एक्सपोज कर रहा है, बट फेस को अगर हम प्रायोरिटी लेते हुए चलें तो कहीं ना कहीं एक्शन 3 फेस को थोड़ा सा ब्राइट रख रहा है।
Now the next difference is कि कौन ज़्यादा वाइड एंगल में शूट कर सकता है। यहाँ साइड बाय साइड आपको दोनों की फुटेज दिख रही होगी और जितना मैं अभी देख पा रहा हूँ एक्शन 3 थोड़ा सा ज़्यादा वाइड है एज़ कंपेयर टू GoPro, जबकि GoPro 11 में अभी ये 12 mm वाला नया व्यू, सुपर व्यू करके नया आया था मोड। स्टिल अगर मैं आपको पीछे का व्यू भी दिखाऊँ तो आप कंपेयर कर सकते हो, जो DJI का वो स्लाइटली वाइडर है as compare to GoPro and ये एक रीज़न है, शायद हो सकता है अगर आप
ज़्यादा wide angle angle of view चाहते हो so DJI could be comparatively better option as compare to जो GoPro मुझे यहाँ पे दे रहा है बारह एम एम पे, जिससे मुझे लग रहा है एक्शन थ्री का I think ग्यारह एम एम के आसपास एंगल ऑफ व्यू इजीली हो सकता है। तो अब मैंने एंगल ऑफ व्यू चेंज कर लिया है। अब GoPro जो है वो स्टैंडर्ड पे sixteen M M and D J I जो है वो अल्ट्रा वाइड से अब मैं वाइड पे स्विच कर चुका हूँ। सो दोनों का अब almost same angle of view आ रहा है, तो ये आपको थोड़ा सा बेटर अब आइडिया दे देगा कि भाई स्पेशली अब ये देखो सन पीछे है बिल्डिंग के, तो डायनामिक रेंज कौन ज़्यादा बेटर दे रहा है इस एंगल ऑफ व्यू पे। एंड ये एक टेस्ट है जो मैं करना चाहता था बिकॉज जो वाइडेस्ट एकदम अल्ट्रा वाइड वाला था ना उसमें फेस बहुत अजीब सा डिस्टॉर्टेड आता है। This is the actual angle of view जो मोस्टली आप action camera में यूज़ करोगे और ये आपको थोड़ा बेटर आइडिया दे देगा दोनों के कंपैरिजन का। और ये है एकदम फ्लैट वाला एंगल ऑफ व्यू जहाँ वो फिश आई इफेक्ट नहीं होता। This is standard DJI में आई थिंक डी रैप था और GoPro में स्टैंडर्ड ऑप्शन है जहाँ पे चौबीस एम एम के आसपास कुछ एंगल ऑफ व्यू रहता है। तो अगर आप इस तरीके की फेस वीडियोस बनाना चाहते हो घर के अंदर जहाँ पे वो ज़्यादा फिश आई वाला इफेक्ट ना आए, तो ये भी एक कंपैरिजन आपको हेल्प किसी ना किसी तरीके से ज़रूर करेगा।
अब अगर मैं बात करूं डिटेलिंग, शार्पनेस और ऑल ओवर क्लैरिटी जो वीडियो की है, तो GoPro 11 क्लियरली विनर है। ज़्यादा डिटेल है, टेक्सचर है और देखने से पता लग रहा है कि जो वीडियो में शार्पनेस है वो कहीं ना कहीं हीरो 11 में ज़्यादा बेटर है। बट DJI action 3 में पता है क्या हो रहा है, प्रोसेसिंग जो है ना ऑल ओवर जो कलर एक्यूरेसी है, जो प्रोसेसिंग हो रही है, इवन फेस में जो स्किन टोन्स है वो कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से, मुझे अपनी लाइकिंग के हिसाब से ज़्यादा बेटर और एक्यूरेट लग रहे हैं। GoPro 11 शार्पनेस पे तो है, बट कहीं ना कहीं इसकी आउटपुट ऐसा है कि आपको अगर थोड़ी वाइब्रेंस पसंद है action camera से स्पेशली, तो आपको एडिटिंग में थोड़ा सा ज़्यादा निकालना पड़ेगा। तो वो एक डिफरेंस है दोनों में जो आपकी प्रेफरेंस के ऊपर डिपेंड करता है। अच्छा, अब इन दोनों में एक इंटरेस्टिंग फीचर है होराइजन लॉक। मैं आपको यहाँ पे साइड बाय साइड फुटेज दिखा दूंगा। अब इस मोड में होता क्या है कि देखो इस तरीके से अगर मैं action camera को पूरा घुमा रहा हूँ ना, आपको मैं बिहाइंड द सीन भी दिखा दूंगा, तो उससे क्या होगा आपकी जो फुटेज है ना वो एकदम सेम लेवल पे रहेगी, चाहे आप उसको 180 डिग्री 360 डिग्री भी घुमा दो, आपकी जो फुटेज है वो सेम रहेगी। बट ड्रॉबैक इज action 3 में सिर्फ 2.7K में है, वही GoPro 11 में 5.3K में आपको फुटेज मिलता है। अब ये ऐसा फंक्शन है जो मैं तो यूज़ नहीं करूँगा, बट अगर आप एक्सट्रीम एक्शन या स्पोर्ट्स करते हो तो आपके लिए यूज़फुल रह सकता है, और अगर ये आप ज़्यादा यूज़ करोगे तो GoPro 11 में आपको ज़्यादा रेजोल्यूशन मिलने वाला है। तो जैसे कि अब आप यहाँ साइड बाय साइड स्टेबलाइजेशन के फुटेज कंपैरिजन देखोगे, अब ऑलमोस्ट सेम है, आप हार्डली कुछ डिफरेंस निकाल पाओगे। बट अगर मैं बात करूँ प्राइस डिफरेंस की, तो दोनों में 15,000 का डिफरेंस है। एक्शन 3 15,000 सस्ता है, तो वो कंसिडर करते हुए कहीं ना कहीं स्टेबलाइजेशन जो है ऑल ओवर पैकेज के हिसाब से एक्शन 3 में बेटर है। बट अगर मैं GoPro 11 की बात करूँ तो ऑब्वियसली उसका स्टेबलाइजेशन स्लाइटली बेटर है, बट इतना मेजर डिफरेंस नहीं है।
तो अब हम स्टेबलाइजेशन टेस्ट कर रहे हैं हाइपर व्यू पे जो 12 एम एम का है और ultra wide angle on DJI। तो वॉक करते हुए थोड़ा फास्ट वॉक ही है सो दैट आइडिया लग जाए ना, अब थोड़ा सा भागते हुए कर रहे हैं।
तो अभी ये स्टेबलाइजेशन टेस्ट हम स्टैंडर्ड पे कर रहे हैं सो that इस पर ज़्यादा बेटर पता लगेगा, वाइड एंगल नहीं है। तो देखते हैं स्टैंडर्ड पे कैसा है स्टेबलाइजेशन। स्टैंड। तो अब सनसेट हो चुका है, सैम्पल्स हमने ले लिए हैं और अब हम जा रहे हैं स्टूडियो देखने की भाई दोनों का साइड बाय साइड कंपैरिजन कैसा था। और ये भी एक सैंपल आ रहा है सो that आपको आइडिया लग जाए कि अंदर थोड़ा अंधेरा है, बाहर लाइट है, तो ये डायनामिक रेंज दोनों कैसे एडजस्ट कर रहे हैं और बाहर की जो डिटेल्स हैं दोनों में से किस में बेटर निकल के आ रही हैं। तो आप लोग बताना कमेंट करके दोनों में से किसका बेटर लगा। तो यहाँ पे इसका थोड़ा सा मैं लो लाइट टेस्ट कर रहा हूँ because ये पार्किंग है और एकदम अंधेरा है, यहाँ पे थोड़ी थोड़ी ट्यूबलाइट्स कहीं पे लगी हुई हैं। सो यहाँ पे आइडल टेस्ट पता लगेगा कि भाई लो लाइट में ये कैसे परफॉर्म कर रहे हैं दोनों साइड बाय साइड। और ये इंडोर सिचुएशन में थोड़ा लो लाइट का सैंपल है कि ये कैसे परफॉर्म करता है। इवन येलो कलर आपने देखा होगा। अब यहाँ पे इस रूम में पूरा अंधेरा है एंड यहाँ विंडो से सिर्फ लाइट आ रही है। This is the actual test of low light कि कौन दोनों में से बेटर नॉइस रिडक्शन कर रहा है, बिकॉज अंदर एकदम अंधेरा है, मेरे पीछे आप पूरा देख सकते हो।
और एक और इंटरेस्टिंग डिफरेंस मैंने दोनों में देखा और वो है डिस्टॉर्शन का, स्पेशली फेस पे। तो मैं आपको वो एक सैंपल दिखाता हूँ।
तो अभी मैं वीडियोस साइड बाय साइड दोनों के देख रहा था, एक बहुत अजीब सी चीज़ मैंने नोटिस किया, I am sure आप भी देखना। अगर आप अभी मेरे फेस पे ध्यान दोगे, Gopro में आप देखो फेस बहुत ही मोटा सा अजीब सा लग रहा है। DJI action 3 में ऑल दो वो काफ़ी फ्लैट है एंड थोड़ा नेचुरल लग रहा है। तो अगेन अगर मैं सेंटर में रखता हूँ साइड बाय साइड देखना, मुझे ये चीज़ लगा डिस्टॉर्शन आ रहा है, आपको लगा या नहीं आप कमेंट करके बताना। सो ये एक छोटी सी चीज़ है but at the same time vlogging के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। स्पेशली लाइक मैं मैं प्रेफर करूँगा DJI action 3 use करना, जहाँ जो फेस है वो और ज़्यादा नेचुरल लगे और ज़्यादा डिस्टॉर्टेड ना आए। और एक और मेजर डिफरेंस दोनों के बीच में है कि अगर आप यहाँ पे देखोगे जो Gopro की आपको फुटेज दिख रही है वो ऑलमोस्ट स्क्वायर है, बिकॉज ये एट बाई सेवन का नया एस्पेक्ट रेशियो वाला सेंसर यूज़ कर रहा है। वही DJI action 3 में मुझे maximum four is to three aspect ratio मिलता है, जो आप यहाँ पे देख सकते हो। अब दोनों ही अपने आप में सही है, मोस्टली वीडियो सिक्सटीन इस टू नाइन में ही अपलोड करते हैं हम, बट अगर मुझे इन दोनों में से वर्टिकल निकालना हो, Gopro का ज़्यादा बेटर है बिकॉज मैं पूरे स्क्वायर फॉर्मेट से वर्टिकल ईजी निकाल सकता हूँ और उसको हॉरिजॉन्टल भी बना सकता हूँ। बट DJI action camera में वो चीज़ उतने अच्छे से नहीं निकलेगा, बिकॉज अगर मैं इस फोर बाई थ्री से वर्टिकल फुटेज निकालूंगा तो कहीं ना कहीं क्रॉपिंग होगी और मुझे उतना एरिया नहीं मिल रहा जितना मुझे Gopro में मिलेगा। एंड इवन लो लाइट में या इंडोर्स अगर आप शूट कर रहे हो, फ्लिकर का अगर आप डिफरेंस देखोगे, दोनों में मैंने सिक्सटी हर्ट्ज रखा हुआ है, बट स्टिल मुझे Gopro में कहीं ना कहीं ज़्यादा फ्लिकर दिख रहा है as compare to DJI।
Then अगर फोटो कंपैरिजन की बात करें तो ऑल ओवर जो डायनामिक रेंज है और कहीं ना कहीं डिटेलिंग है वो Gopro 11 में फॉर श्योर बेटर है। बट एक्शन 3 भी इतना कुछ पीछे नहीं है, कंसिडरिंग कि जितना अमाउंट आप पे कर रहे हो इस action camera के लिए उस हिसाब से जो फोटोज़ हैं वो काफ़ी सही आपको मिलेंगी। तो डिपेंड करता है, अगर आपके लिए फोटो इंपॉर्टेंस है तो कहीं ना कहीं GoPro 11 would be an ideal option, but इतना इंपॉर्टेंस नहीं रखता वीडियो ज़्यादा शूट करना है तो एक्शन 3 भी अच्छी फ़ोटोज़ ले लेता है। बट एक डिफरेंस जहाँ मुझे GoPro 11 में बहुत अजीब सा एक एक्सपीरियंस हुआ कि जब मैं इसको 72 मेगापिक्सल HDR में शूट कर रहा था ना, हाईएस्ट रेजोल्यूशन मोड जो इसमें आया है, 30 से 40 सेकंड मुझे लग रहे थे एक फ़ोटो को कैप्चर करके जो है प्रोसेसिंग ले रहा था। आपको मैं यहाँ वीडियो दिखा दूंगा। तो अगर आप उस मोड पे शूट कर रहे हो तो आप एक ही फ़ोटो ले पाओगे, उसके बाद आपको ऑलमोस्ट एक मिनट वेट करना पड़ेगा अगली फ़ोटो लेने के लिए, जो प्रैक्टिकली मेरे को सही नहीं लगा। बट उसके अलावा आप सैम्पल्स यहाँ देख चुके हो, आप खुद डिसाइड कर सकते हो आपको कौन सा बेटर लग रहा है। बट उसके अलावा एक और मेजर डिफरेंस है, GoPro 11 सिर्फ eight by seven aspect ratio में ही फोटोज़ लेता है, फोर इस टू थ्री और सिक्सटीन इस टू नाइन में नहीं ले सकते। एक्शन 3 में हाउएवर मुझे फोर इस टू थ्री और सिक्सटीन इस टू नाइन का ऑप्शन मिलता है। तो GoPro 11 में ये फ़ायदा है कि एट बाई सेवन में लेके आप उसको हॉरिजॉन्टल भी क्रॉप कर सकते हो, वर्टिकल भी। बट अगर मेरे को straight out of camera photo use करनी है फोर इस टू थ्री या सिक्सटीन इस टू नाइन में, वो मैं एक्शन 3 में कर सकता हूँ, GoPro में नहीं हो पाएगा। तो दोनों के अपने फ़ायदे अपने नुकसान यहाँ पे हैं। फिर अगर मैं फिजिकल ओवरव्यू की बात करूं तो दोनों एक्शन कैमरास हैं, वही आगे स्क्रीन है, पीछे स्क्रीन है, आगे की तरफ कैमरा है, बटन लेआउट ऑलमोस्ट सेम है, बट कुछ डिफरेंसेस हैं। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा जहाँ एक्शन 3 में एक प्लस पॉइंट है वो है आगे की जो स्क्रीन है वो टच स्क्रीन है, GoPro 11 में वो टच स्क्रीन नहीं है, स्क्रीन है बट टच नहीं है। तो अगर मुझे इंस्टेंटली कुछ सेटिंग चेंज करनी है, लाइक मोड चेंज करने हैं, aspect ratio, angle of view, वो मैं DJI से कर सकता हूँ, GoPro 11 में वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, मुझे बैक स्क्रीन पे जाके फिर इस तरीके से शूट करना पड़ेगा। देन दूसरा और सबसे यूजफुल चीज़ जो मुझे DJI action 3 में लगी, आई होप GoPro 12 में अब वो चीज़ आएगा, तो DJI के साथ ना आपको एक ये केज मिलता है जिसमें मैं इस मैग्नेटिक क्लैंप को निकाल के हॉरिजॉन्टली और वर्टिकल दोनों तरीके से यूज़ कर सकता हूँ, और ये एक्चुअली काफ़ी यूजफुल है आज के टाइम में जब हम वर्टिकल में बहुत ज़्यादा कंटेंट शूट कर रहे हैं, वीडियो शूट कर रहे हैं, इवन फोटोज़, तो एक्शन 3 को मैं डायरेक्टली वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों तरीके से यूज़ कर सकता हूँ without any external accessories. Accessory हैं वो इनबॉक्स मिलती हैं, GoPro के केस में मुझे अलग से वो एक्सेसरीज लेनी पड़ेंगी और इसको माउंट अनमाउंट करना पड़ेगा। ये जो सिस्टम है इसका जो मैग्नेटिक क्लैंप है वो मुझे बहुत सही लगा, सीधा यहाँ से प्रेस करके इसको हटाया, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लगाया, and it's very easy to use. Then उसके अलावा अगर मैं यूज़र इंटरफेस की बात करूँ तो दोनों का अपना अपना इंटरफेस है, बट मैं ये चीज़ बोलना चाहूँगा अगर आप पहला action camera ले रहे हो, आपको एक, एक, एक सिंपल कंट्रोल वाला action camera चाहिए तो एक्शन 3 इज़ समथिंग जो आप प्रेफर कर सकते हो। GoPro थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, टच इंटरफेस भी और जो टच का रिस्पॉन्सिवनेस है वो मुझे एक्शन 3 में ज़्यादा बेटर लगा as compare to GoPro 11। Then last में अगर मैं बैटरी परफॉर्मेंस की बात करूं तो दोनों को जब हम साइड बाय साइड यूज़ कर रहे थे सैम्पल्स लेने के लिए कंपैरिजन के, तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैंने देखी कि हीरो 3 में 15 से 20% बैटरी ज़्यादा थी as compare to GoPro 11। उसका एक रीज़न ये भी है कि 5.3K पे शूट करता है GoPro और ये सिर्फ 4K पे।
बट वो एक चीज़ है, अदरवाइज अगर आप ज़्यादा बैटरी देख रहे हो तो कहीं ना कहीं DJI action 3 आपको थोड़ा सा स्लाइटली बेटर परफॉर्मेंस देगा। इवन चार्जिंग की अगर मैं बात करूं तो Action 3 में फास्ट चार्ज है जो आपका 15 से 20 मिनट में almost like 50 to 80% battery charge कर देगा। और इन दोनों के जो बेस्ट बाय लिंक होंगे अमेजॉन या जो भी ई कॉमर्स वेबसाइट के, वो मैं नीचे दे दूंगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। तो ये था Action 3 और GoPro 11 का कंपेरिजन विद फुल सैम्पल्स जितने पॉसिबल हो सके। आपके व्यूज़ क्या है कमेंट करके बताना। मुझे अगर दोनों में से चूज़ करना है, दोनों अपनी लीग में सही हैं, बट अगर पैसे को देखते हुए, बजट को देखते हुए बात की जाए, Action 3 ऑल इन ऑल एक ऑल टुगेदर बढ़िया सा पैकेज है। बट अगर आपकी क्वालिटी प्रेफरेंस है, शार्पनेस, डिटेलिंग, तो कहीं ना कहीं GoPro 11 आप ले सकते हो। बजट अगर थोड़ा सा है तो Action 3 is an amazing choice. आपके क्या व्यूज़ हैं कमेंट करके बताना। I will see you in the next video, तब तक take care and keep clicking.